मुझा नीशा मल्टी मीडिया चैनल में हम आपको खुशामदेद कहते हैं देखने वालों और सुनने वालों को मेरा सलाम आपने अक्सर देखा होगा कि जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपको जूसिस, ताजा फल और सबसी आखाने का मशवरा जरूर देता है इसकी वज़ा इन चीज़ों के सिहत पर अच्छे असरात मुरत्ब होना है लेकिन बाज वखात हमारे गलत इस्तेमाल की वज़ा से ये जूसिस हमारी तबियत मसीद खराब कर देते हैं क्योंके हर सबसी और फल हर बीमारी में मुफीद नहीं होते इसलिए खास वयाल रखें के बीमारी के लिहास से जूसिस का इस्तेमाल किया जाए आज हम अपने प्रोग्राम में फल और सबसीयों के जूसिस के इस्तेमाल के बारे में बताएंगे कि किस तरह आप बीमारी के लिहाज से जूसिस का इस्तिमाल करें बीमारियों में जूस के जरीए इलाज जूस थिरापी कहलाता है जूस का सही इस्तिमाल आपके मेटाबॉलिसम के अमल को तेज करता है सबसे पहले तो हम बात करेंगे फून की कमी की आजकल का आम लेकिन नहायत खतरनाक मसला खून की कमी को दूर करने के लिए महंगी दवाईया खाने की ज़रूरत नहीं बलके खुदरत की अताकरदा निमतों से फाइदा उठाएं खून की कमी को दूर करने के लिए आलूचा, लाल अंगूर, चुखंदर, इस्ट्राबेरी, गाजर, चेरी और पालक का जूस इस्तिमाल करें गठिया के मर्ज में अनानास, खटे सेफ, खटी चेरी, लीमू, ग्रेपरूट, चुखंदर और पालक का इस्तिमाल बेहतरी है जिन लोगों को सास लेने में तकलीफ होती है, इन्हें चाहिए कि खुबाने, लीमू, आउड, गाजर और मूली का इस्तिमाल ज्यादा से ज्यादा करें नसला उजुकाम से निजाद के लिए पालक, गाजर, प्याज, ग्रेपरूट और अनानास का रस इंतहाई मुफीद है डाइरिया में लीमू, अनानास और गाजर इंतहाई मुफीद है दिल के मरीजों के लिए चुकंदर, लाल अंगूर, लीमू, खीरा, गाजर और ग्रेपरूट का ज्यादा से ज्यादा इस्तिमाल करें हाई बिलट प्रेशर के मरीजों को चाहिए कि वो अंगूर, गाजर, कीनू, लौकी और चुकंदर का जूस इस्तिमाल करें शुगर जिससे हर दूसरा शफ्स मुतासिर है इस बीमारी में जामन, कीनू, ग्रेप्रूट, सलार, लौकी और पालक ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करें एक्सीमा एक जिल्दी बीमारी है जिससे निजाद के लिए खीरा, चुपंदर, लालंगूर और पालक बेहत मुफीद है सरदर्द को हम एक मामूली बीमारी समझते हैं लेकिन ये मुखतले वजुहाद की बिना पर होता है ऐसे में अंगूर, लीमू, गाजर, सलार्ट और पालक सरदर्द के लिए मुफीद है पीलिया यानि यरकान, इसको दूर करने के लिए नाशपाती, अंगूर, गाजर, पालक, खीरा, मुली और लीमू का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल मुफीद है वजन कम करने के लिए लीमू, कीमू, चेरी, अनानास, पपीता, तिमाटर, चुफंदर, बंगूबी, सलार्ट, पालक को भी अपने घुजा में जरूर शामिद करें आफिर में ये जरूर कहेंगे कि सबजियां उखल, खुदरत की अताकरदा नेमते हैं, इनका इस्तेमाल जरूर करें, लेकिन एहतियाद की साथ अपनी सहत का खास हयाल रखें और बीमारियों से दूर रहें, आइंदा प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त चाहते हैं, अल्ला नेके बार